हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics ncert, जिस चैप्टर का नाम वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र, chapter 1 electric charge and field, ये आपका पूर्णतः कंप्लीट हो चुका है। पूरा थ्योरम, बेसिक चीजें कंप्लीट कर दिया मैंने, फार्मूला भी अपलोड कर दिया है। अब आज के इस लेक्चर में ऑनलाइन फैक्ट मैं कंप्लीट करूंगा। ऐसे बच्चे जो बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, सुपर फास्ट रिवीजन, ये 23-24 सत्र है आपका, ठीक है। 24 में आप एग्जाम दोगे लेकिन 23-24 सत्र कहलाता है। तो इसके लिए बच्चों निरंतर मैं आपके लिए वीडियो ला रहा हूं और क्रम से आपको वीडियो मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में। तो आज के इस लेक्चर में आप चैप्टर 1 के सुपर फास्ट 25 Objective Questions तैयार करेंगे बिल्कुल कम समय में। जैसे पहला क्वेश्चन देखेंगे, मूल आवेश का मान कितना होता है? तो एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस कूलाम। बिल्कुल सुपर फास्ट, हम डिटेल में चर्चा नहीं करेंगे। एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या, देखो यहां पर मूल आवेश का मान मतलब एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश बोल के रखा है, यहां पर एक कूलाम आवेश पर इलेक्ट्रॉन की संख्या तो छह दशमलव दो पांच गुणे दस घाते अठारह, तो इन दोनों में डिफरेंस है। यदि एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश तो इसको लिखना है, यदि एक कूलाम पर इलेक्ट्रॉन की संख्या तो इसको लिखना है। ये इलेक्ट्रॉन की संख्या है, ये एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की मात्रा है। एप्सिलॉन नॉट का मान कितना होता है? आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस घाते माइनस बारह कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। आवेशित खोखले गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है? शून्य होता है, क्योंकि जहां पर आवेश नहीं है, खोखले गोले के अंदर आवेश नहीं है, इसलिए वहां पर आपका जो विद्युत क्षेत्र शून्य निकल कर आता है। धातु का परावैद्युतांक कितना होता है बच्चा लोग? तो धातु का परावैद्युतांक अनंत होता है। परावैद्युतांक मैंने कराया है, कंप्लीट है आपका सेशन, ठीक है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रा क्या होता है? कूलाम मीटर। क्या बच्चों? Coulomb metre. द्विध्रुव आघूर्ण कैसे निकालते हैं? P बराबर ये आपका कूलाम आवेश और दोनों आवेशों के बीच की दूरी टू ए, तो आवेश का हो जाता है कूलाम और दूरी का हो जाता है मीटर, तो कूलाम मीटर इसका हो जाता है मात्रक। ठीक है बच्चों, चलिए ई तीव्रता वाले विद्युत क्षेत्र में आवेश के ऊपर लगने वाला बल कितना होता है? तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या कहलाती है? एकांक आवेश पर लगने वाला बल। अब इससे यदि आप पक्षांतर करो तो F बराबर कितना आता है? क्यू ई। ये आपका आंसर हो गया। विद्युत क्षेत्र का मात्रक, विद्युत क्षेत्र मतलब E का मात्रक, तो जैसे आपको बताया गया है E बराबर F अपान Q, तो इसका मात्रक हो जाएगा F का मात्रक होता है न्यूटन और बच्चों आवेश का होता है कूलाम, तो न्यूटन प्रति कूलाम, न्यूटन प्रति कूलाम। ठीक है, आवेश का मात्रक धारा गुणे समय होता है, तो धारा के ये एम्पियर हो गया और समय का टी हो गया। ठीक है, धारा गुणे एम्पियर। ओके, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का बीमी सूत्र, इसको आप लॉन्ग वे में आप निकालोगे तभी निकल कर आएगा। M L T power minus three, एक पावर माइनस वन।
एक आदर्श द्विध्रुव का आकार कैसा होता है? बिंदु सदृश होता है बच्चों। कैसा होता है? बिंदु सदृश होता है। एप्सिलॉन not विद्युतशीलता का मात्रक, यहां पर आप देखो, यहां पर आपका मान देके रखा है, मात्रक है कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर बच्चों, ठीक है। यहां पर भी कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर है। वैद्युत फ्लक्स का मात्रक कितना होता है? तो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम, इसका अपोजिट है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम है और कूलाम स्क्वायर नहीं है, लेकिन उल्टा कर दो, कूलाम को हटा दो। ये चीजें क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों? चलिए आगे आप देखो, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की प्रकृति यानी किस प्रकार की राशि है? तो सदिश राशि होती है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। यहां पर आप 14-15 क्वेश्चन तैयार कर लिए, सुपर फास्ट रिवीजन रहेगा, 5 से 6 मिनट में एक लेक्चर रहेगा हर चैप्टर का लास्ट में, जो कि बिल्कुल जड़ है बच्चों, ये रामबाण साबित होगा आपका, इसलिए आप लोगों को बेहतर तैयारी करते चलना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 15 है, विद्युत फ्लक्स की प्रकृति कैसी होती है? अदिश राशि होती है। सिल्क से रगड़ी गई कांच की छड़ पर किस प्रकार का आवेश हो सकता है? तो कांच पर धनावेश निकलता है। दो सजातीय आवेश है, सेम है, ठीक है, सजाती मतलब सेम है, तो सेम है तो उसमें प्रतिकर्षण और विजातीय है मतलब अलग अलग है तो उसमें आकर्षण होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, दो आवेशों के बीच जो लगने वाला बल होता है, कूलाम के नियम से आपने पढ़ा है, तो one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. ये मैंने फार्मूला में ऑलरेडी ऐड किया था बच्चों, आप लोगों को बोला था कि प्लीज आप लोग फार्मूला इन सबको तैयार कर लो, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन का हम सीरीज लगाएंगे तो उसमें ये फार्मूले काम आने वाले हैं। बिंदु आवेश कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता one upon four pi epsilon naught Q upon R square होता है। ये बिल्कुल रामबाण साबित होंगे बोर्ड एग्जाम में, आप लोग अभी से तैयार करते चलो। बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स फाई बराबर कितना होता है? क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य पीई बराबर होता है वन माइनस कॉस थीटा। वैद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा माइनस पीई कॉस थीटा होता बच्चों, ओके। अनुदैर्ध्य स्थित मतलब अच्छी स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये आपका है one upon four pi epsilon naught two P upon R cube, और निरक्षीय स्थिति पर होता है बच्चों one upon four pi epsilon naught P upon R cube. ये आपके 5 मिनट का लेक्चर है, उम्मीद करता हूं आप लोग इसको तैयार कर लेंगे। और बच्चों प्लीज आप लोग सीधे नोट करते चलो, और यदि अभी तक नोट्स नहीं लिए हैं, 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो नोट्स जरूर ले लें। कंटेक्ट नंबर मैं आपको दे देता हूं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। हंड्रेड रुपीज चार्ज है। प्रॉपर रूप से बच्चों हैंड रिटन नोट्स मिलता है आपको, ओके, हैंड रिटन नोट्स मिलेगा पीडीएफ फॉर्म में, और आप बेहतर रूप से तैयारी करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।